जय माता की, कैसे हैं आप लोग? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और सुबह के हमारे पूरे काम हो गए हैं। माता जी की पूजा भी हमने कर लिया और टीका लगाने के बाद देखिए माथे में सिंदूर ज़रूर लगाना चाहिए, ये पूरा दिन ऐसे लगा रहता है तो आपको दोबारा लगाने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और हमने दोपहर की खाने की भी तैयारी कर लिया, तो चलिए दिखाते हैं। टाइम साढ़े दस बज रहे हैं, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने पनीर आज दोपहर के खाने में बच्चों के लिए पनीर बना लिया और बहुत ही जल्दी थी, इसीलिए आप लोगों के साथ रेसिपी नहीं शेयर किए हैं। और इधर गूंद रहे हैं हम आटा, क्योंकि जल्दी जल्दी खाने की तैयारी करने के बाद और हम आपसे मिल रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं कपड़े लेकर के, तो जा रहे हैं। आज बहुत सारे कपड़े आप देख सकते हैं, इतने दरी वरी जितनी थी बेड के नीचे पड़ी रहती हैं, डल्लब गद्दे के नीचे, तो हमेशा हमको इनको पूरे सब धूप दिखाना चाहिए। और आजकल तो बहुत ही तेज़ धूप हो रही है, तो ये ये सीज़न ऐसा होता है कि आप जितने भी भारी भारी कपड़े हैं इनको पूरा धूप दिखाइए। तो चलिए अब हम आ गए छत में। अब आप देख सकते हैं एक एक कपड़े ला करके हमने यहाँ रख लिया। अब इनको एक एक कपड़े लेकर के ऊपर डालते हैं तब भी, और धूप देख रहे हैं कितनी तेज़ धूप है और ग्यारह साढ़े ग्यारह का टाइम है, लेकिन इतनी तेज़ धूप है कि बता नहीं सकते हैं। और इस बार बहुत ही मुश्किल है कि कैसे बनाएंगे चिप्स और पापड़, और हालत ख़राब हो जाएगी। तो इस बार की धूप ने तो कुछ बहुत ही अपना चमत्कार दिखाना शुरू कर दिया है कि बहुत ही मुश्किल है हमारे लिए चिप्स पापड़ बनाना। अब हम कपड़े डाल करके आ गए हैं, यहाँ पे थोड़ा धूप कम है, तो देख रहे हैं चेहरे का रंग उड़ गया धूप में कपड़े डालते डालते। वाकई इस बार इतनी तेज़ धूप है कि कुछ बता नहीं सकते हैं। अब चल रहे हैं नीचे क्योंकि बच्चे आ गए होंगे, तो हम आ गए नीचे और बच्चे आ गए। टाइम ढाई बज रहे हैं और ये लोग स्कूल से आ गए। तो आप देख सकते हैं तुरंत फ़ोन में लग जाते हैं, अगर ज़रा सा आप ना देखो तो तुरंत बच्चे फ़ोन में लग जाते हैं। तो अब चल रहे हैं, इनको खाना निकालते हैं और खाना में इनको पता है ना कि आज मैंने पनीर रोटी बनाया, तो कितना खुश हो रहे हैं। तो वैसे भी हम दोपहर में दाल चावल ही बनाते हैं बच्चों के लिए, लेकिन इन लोगों को दाल चावल बिल्कुल पसंद नहीं आता। जब तक छोटे थे तब तक दाल चावल खाते थे, लेकिन वाकई ही अरहर की दाल तो बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। यहाँ तो लखनऊ में चिकनी चिकनी सी दाल, वो कौन सी दाल है आती, कनपुरिया दाल, लेकिन अपने यहाँ पछुआ में ना छिलके वाली दाल, हम देसी दाल ही लाते हैं। और देसी दाल हम लोगों को बहुत ही, मतलब सभी को हम लोगों को देसी दाल पसंद आती। यहाँ की दाल तो हम कभी नहीं लेते, इसीलिए हम इकट्ठा पूरा तो बात करते करते हम बैठ लिए और इकट्ठा ही मायके से हम पूरी अरहर की दाल ले आते हैं। और आज आप लोगों से क्या बताना चाहते हैं कि आंवले में कितने गुण होते हैं। वैसे कहा जाता है कि सुबह से एक आंवला खाइए तो एक दू एक गिलास दूध के बराबर होता है और आपके बाल कभी वाइट नहीं होंगे, हमेशा ब्लैक रहेंगे।
तो एक आंवला हमारे पहले ना बाबू लोग वहाँ खाते थे और भगवान जी के बगिया में तो बहुत ही आंवला होते हैं, हम वहाँ रहते हैं ना पछौहा में तो डेली एक आंवला खाते थे। तो आज यहाँ भी हम आंवला खा रहे हैं। अब इसके बाद आप लोगों को दिखा रहे हैं कपड़े कि अभी हमको कितने कपड़े प्रेस करना है। अब प्रेस कर लेते हैं और आपसे कहें शिवरात्रि की आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। और हाँ जी, कल है शिवरात्रि तो आप लोग भी पूजा की तैयारी सोच रहे होंगे कैसे क्या भोले बाबा की पूजा करना है। तो वैसे भी दिन में तो तीन बार शिव जी की पूजा करना चाहिए, सुबह, दोपहर, शाम। लेकिन रात्र की पूजा की कुछ बात ही अलग है। शिव जी को रात में मनाइए, बारह बजे से लेकर के तीन बजे तक भोले बाबा की प्रार्थना करिए, रुद्राभिषेक भी कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा महत्व है। तो अब हम आ गए हैं ऊपर छत में और वही हम आपसे यहाँ भी बता रहे हैं कि मतलब शिव जी को गाय के घी से और दूध से, गंगा जल से अभिषेक कर सकते हैं। और रात्र की शिवरात्रि में रात्र की पूजा का तो कुछ अलग ही महत्व है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि इतने सारे स्टॉल ऊपर थे तो इनको भी हम नीचे ले जा रहे हैं, कुछ नए हैं, कुछ पुराने हैं। तो जो नए हमने धुल भी डाला है उनको थोड़ी थोड़ी हम प्रेस करके रखेंगे, तभी उनमें सिकुड़न नहीं आएगी। और जब हम पहनेंगे मतलब डालेंगे ठंडियों में तो एकदम से नया नया सा हमको बिल्कुल स्टॉल वगैरह दिखेंगे। तो अब इसीलिए इनके रखने की शुरुआत आ गई है। अब बिल्कुल एकदम से हल्की ठंडी, सुबह शाम हल्की फुल्की है, अब बिल्कुल ठंडी नहीं है। तो अभी भी सर में चढ़ा है कि ऊपर से हमको कपड़े भी लाना है, जो कपड़े हमने दोपहर में तो रख दिया, लेकिन अब लग रहा है उन कपड़ों के कैसे लाएंगे, बहुत ही मुश्किल है। और इतने भारी भारी गद्दा है, मतलब उनको हम नीचे ही डाल देते हैं गद्दे के, मतलब दीवानों में, दीवान के अंदर नहीं डालते हैं, गद्दे के नीचे ही डाल देते हैं, क्योंकि दीवान में डाल दो फिर निकालना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो चलिए लाते हैं कपड़े, देखते हैं कोई ना कोई हेल्पर मिल जाएगा, लेकिन पहले कुछ ना कुछ कर लेते हैं। तो अब हम आ गए हैं यहाँ पर, हमको थोड़ा सा चादर सिलना था, जो किनारे किनारे चादर उखड़े उखड़े से रहते हैं। तो यहाँ पर अब चादर सिलने के बाद आ गए हैं, बच्चों को दे देते हैं, शाम का खाना पीना दे देते हैं। और टाइम वही साढ़े सात बज रहे हैं, तो साढ़े सात बजे कई लोगों का कोचिंग से आ गए हैं। तो कोचिंग से आने के बाद इन लोगों को नाश्ता करा देते हैं, जो भी है दूध है, ब्रेड है, और इन लोग अपने अपने उसमें फरमाइशों में लगे हैं कि क्या किसको चाहिए। तो ये देखिए आ गई हैं मालिन दीदी, ये हमारी हेल्पर आ गई हैं और यही हमारे अब कपड़े ऊपर से निकलवा दी हैं, देख सकते हैं। टाइम काफ़ी हो रहा था, एकदम से अंधेरा हो गया था, लेकिन माता रानी ने कोई ना कोई हेल्पर हमारे लिए ढूंढ ही दिया। तो ये बेचारी ऐसे हमसे मिलने आ गई थी, तो इन्हीं की हमने हेल्प भी ले लिया और कपड़े भी हमारे आ गए। अब चलिए एक एक कपड़े नीचे ले चलते हैं और इनको अच्छे से करते हैं। इसके बाद अभी कुछ चीज़, कुछ हमको प्रेस और भी कपड़ों में करना है। तो हम सोच रहे थे आज आपको गाना सुनाएंगे, माता जी का गुनगुनाते रहेंगे, गाना सुनाएंगे, लेकिन नहीं सुना पाए। लेकिन अभी चलिए सुनाते हैं, क्योंकि इनको आना है साढ़े आठ नौ बजे तक। तो चलिए माता रानी के गाना भी सुना देते हैं, अब प्रेस भी हो जाएगा। तो ये भी ताली बजाने लगी हम।
बड़ी खुश हो गई हैं आपसे, आपको देख करके बड़ी खुश हो रही हैं कि भाभी हमको भी अपने फ़ोन में ले रही हैं। तो बड़ी इनकी लड़की भी देखी क्या कर रही हैं, क्या कर रहे हो हम, क्या कर रहे हो, गंदी बात सीख रहे हो। तो अब चलते हैं, आप लोगों को मतलब प्रेस के कुछ कपड़े पड़े हुए हैं तो प्रेस भी कर लेते हैं और माता जी का गाना भी सुना देते हैं। जो भी हम सारा दिन ना कुछ ना कुछ जब काम करते रहते हैं तो ऐसे ही माँ के भजन और शिव जी के भजन गुनगुनाते रहते हैं, तो ऐसे ही होना चाहिए। तो चलिए आगे मिलते हैं आप लोगों से।
सुबह से शाम हो गई काम करते करते, तो अब हमारे कपड़ों में प्रेस हो गया, आप देख सकते हैं। ये उलन सूट्स में सब मैं प्रेस कर लिया और ये है मेरे स्टॉल, सभी में हमने थोड़ी थोड़ी प्रेस कर लिया तो एकदम से चिकने चिकने दिखने लगे। और इधर भी है उलन सूट, तो अब अब इन सब झोलों में मैं पैक करके रख दूंगी। और ये सब पता है सब अभी भारी स्टॉल हैं जितने हमने आज फोल्ड किया है, और जो अभी हल्के फुल्के स्टॉल हैं, अभी तो हल्की फुल्की ठंडी है ना शाम सुबह की, तो वो अभी हैं, अभी सब बाद में आराम से धुलेंगे, किसी ना किसी दिन फिर धुलाई होगी कपड़ों की। तो खैर मनाइए कि मालिन दीदी आ गई तो थोड़ी हेल्प मिल गई। तो जितने भी हम मोटे गद्दे थे तो उनको हम बेड के नीचे डाल देते हैं और ऊपर से जो डल्लप वाले गद्दे उनको डाल देते हैं। तो जब कोई आ जाता है ना तो मतलब हमको इधर उधर नहीं करना पड़ता, बक्से में रखने से, दीवान में रखने से तो अच्छा है कि बेड में ही नीचे डाल दीजिए तो सही रहते। इसीलिए आज हमने उनको अच्छे से धूप दिखा दी है। तो पार हो गई हमारी नैया कुछ ऊलन के कपड़ों से। तो चलो थोड़ा सा माँ को याद कर लेते हैं। याद करो उस मैया को जो पार लगा दे नैया को, याद करो उस मैया को जो पार लगा दे नैया को। हो माँ, हो माँ, मेरी माँ, हो माँ। तो चलती हूँ, ज़्यादा भजन नहीं सुनाती हूँ क्योंकि टाइम बहुत हो रहा है, साढ़े सात बजने वाले हैं और अब खाने पीने की भी तैयारी करना है, आरती पूजा भी सब करना है, बच्चे भी आते होंगे कोचिंग करके। तो चलती हूँ लोगों के भी लिए कुछ नाश्ता तैयार करती हूँ, दूध वूध दूध बना के रखती हूँ। तो अब चलते हैं, हालत तो ख़राब हो गई काम करते करते, लेकिन कोई बात नहीं है, हमको काम करना घर का अच्छा लगता है इसीलिए करते हैं। <laughs> नहीं हमको कोई कहने वाला थोड़ी है, चाहे तो पूरा दिन आराम करें, लेकिन मुझे अच्छा लगता है आप लोगों से बातें करना और अपने घर का काम करना। तो चलिए हम यहीं पे अपने वीडियो को एंड कर रहे हैं, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता की।
अब टाइम हो रहा साढ़े आठ बज रहे हैं। जितने कपड़े हमने प्रेस किया था उनको सब हमने फोल्ड करके रख दिया, क्योंकि अगर आप धूप दिखाएं हैं तो उनको गरम ही गरम फोल्ड करके रखना चाहिए। और मनु भी यहाँ पर आ रहे हैं, मनु हंस रहे हैं और सामने ही बैठे हुए हैं और हमसे कह रहे हैं कि माँ आप सर पे क्या लगाए हुए हो। तो वैसे बच्चे भी ना तीन के तीनों हमारे साथ बहुत ही मस्ती करते रहते हैं। तो कल की पूजा पाठ का तो हमने सब विधि विधान आप लोगों को बता ही दिया। वैसे गंगा जल, गाय का दूध, गाय का घी ज़रूर होना चाहिए।
और आप देख सकते हैं हमको भी हंसी आ रही है। और वैसे ही हम तो मॉर्निंग में सुबह जाते हैं तो अपने लिए बेल पत्र, फूल और ये सब हम खुद ही लेकर के आएंगे। जो कुछ होगा तो मालिन दीदी भी हमारे लिए ले आएंगी पूजा पाठ का सामान। तो आप लोग भी भोले बाबा को दिन में भी पूजा करिएगा। वैसे तो तीन बार करना पूजा बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, जो गृहस्थ आश्रम वाले उनके लिए नहीं हो पाता, लेकिन हमारे गुरुजी कहते हैं कि तीन बार पूजा करिए शिव जी की, सुबह, दोपहर, शाम, और रात में बारह से लेकर के तीन बजे तक भोले बाबा को मनाना चाहिए, रुद्राभिषेक करना चाहिए। वैसे आप रामायण का पाठ भी कर सकते हैं, ओम नमः शिवाय का जप भी कर सकते हैं। तो चलिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और मिलते हैं आप लोगों, इस ब्लॉग को मैं करती हूँ एंड, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता की।